Hello everyone, welcome to education rise. नमस्कार, आज के इस video में हम चर्चा करेंगे rajasthan बोर्ड की ardhvarshik pariksha 2021-22 के बारे में। कक्षा 12 के लिए हम राजनीति विज्ञान का यहाँ पर पेपर देखने वाले हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका टाइम जो है वो रहेगा 2 घंटे 45 मिनट का। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, pariksha का टाइम जो है वो घटा करके 2 घंटे 45 मिनट कर दिया है और पूर्णांक आपका रहेगा 60। ठीक है, तो यहाँ पर हम सभी प्रकार के प्रश्न देखेंगे, क्योंकि इस बार आ, आ, जो आपकी half yearly exam है उसमें चालीस परसेंटेज नंबर जो है वो आपके ऑब्जेक्टिव और वन लाइनर और रिक्त स्थान के रहेंगे और उसके बाद में उत्तर लघुत्तरात्मक और फिर निबंधात्मक प्रश्न भी 30-30% आएंगे। तो उसी पैटर्न पर आपका ये पेपर जो है वो बना हुआ है। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, यहाँ पर मैं आपको उत्तर भी दिखाऊंगा, साथ ही साथ आपको प्रश्न और उत्तर दोनों मिलेंगे। पहला प्रश्न है कि प्रथम खाड़ी युद्ध को किस सैन्य अभियान के नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है आपके पास, operation desert storm, operation enduring freedom, operation Iraqi freedom और ऑप्शन the है ऑपरेशन ब्लू स्टार। तो पता होगा आपको इसका राइट आंसर है option A, operation desert storm. ठीक है, नेक्स्ट दूसरा प्रश्न है, फटाफट से हम यहाँ पर देख लेते हैं पूरा पेपर, क्योंकि काफ़ी लंबा पेपर है तो जल्दी से देख लेते हैं। बिल्कुल इसी प्रकार का पेपर आपको एग्जाम में मिलने वाला है। और अगर आप इस video की PDF चाहते हैं तो इस video के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहां से PDF मिल जाएगी। दूसरा प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्र कौन थे? Option A Poland, Japan, Germany, option B है Italy, Japan, Britain, option C है जर्मनी, इटली, फ्रांस और ऑप्शन the है जर्मनी, इटली और जापान। तो आपको पता होगा जर्मनी, इटली और जापान जो है वो इसमें धुरी राष्ट्र थे। ठीक है, इटली, जर्मनी और जापान ये धुरी राष्ट्र के नाम से जाने जाते थे। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अमेरिका द्वारा आतंकवाद के विरुद्ध इसके वैश्विक युद्ध का हिस्सा था? ध्यान रखिएगा, आतंकवाद के विरुद्ध पूछा है, विश्व स्तर पर अमेरिका का कौन सा जो अभियान था? Operation desert storm, computer war, operation enduring freedom and option next है वीडियो गेम वार। तो इसका सही जवाब रहेगा option option C, operation enduring freedom, America द्वारा आतंकवाद के विरुद्ध इसके वैश्विक युद्ध का हिस्सा था। चौथा प्रश्न है, नाटो का पूरा नाम क्या है? नाटो का नाम बताना है आपको। ऑप्शन ए है North African Treaty Organisation, option B है North Atlantic Treaty Organisation, option C है नॉर्थ एशियन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन और ऑप्शन the है नॉर्थ अमेरिकन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। आपको जिन जिन प्रश्नों के उत्तर आते हैं आप कमेंट बॉक्स में आंसर भेजते रहिए और साथ ही साथ अपने जवाब चेक करते रहिए। तो यहाँ पर देखिए जो चौथा प्रश्न है नाटो का पूरा नाम, तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन ब North Atlantic Treaty Organisation. Okay, ये जो है इसका ऑप्शन रहेगा option B, North Atlantic Treaty Organisation. Next question है पांचवा, शांति कार्यक्रम के लिए नाटो की भागीदारी का उद्देश्य था। ऑप्शन ए भूतपूर्व पूर्वी गुट के राज्यों को इस संगठन में शामिल करना। ऑप्शन ब है बोस्निया से बोस्निया में सर्बों की समस्या सुलझाना। ऑप्शन स है युगोस्लाविया के विरुद्ध सैन्य कार्रवाई करना और ऑप्शन द है सीरिया में अल असद शासन के विरुद्ध कार्रवाई करना। तो यहाँ पर शांति कार्यक्रम के लिए नाटो की भागीदारी का मूल उद्देश्य था भूतपूर्व पूर्वी गुट के राज्य जो थे उनको इस संगठन में शामिल करना था। छठा प्रश्न है, न्यूयॉर्क अमेरिका स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकी हमला कब हुआ था? आपको बताना है। ऑप्शन ए के 11 सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को, ऑप्शन ब है 1 दिसंबर 2000 को, ऑप्शन स है 11 सितंबर 2001 को और ऑप्शन द है 11 सितंबर 2003 को। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन स 11 सितंबर 2001 को न्यूयॉर्क स्थित अमेरिकी जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर था सेंटर था वहां पर आतंकी हमला हुआ था। नेक्स्ट सातवां प्रश्न, संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा ऑपरेशन इराकी फ्रीडम कूट नाम से इराक पर सैन्य हमला कब किया गया था? चार ऑप्शन है आपके पास। ऑप्शन अ है 11 सितंबर 2002 को, ऑप्शन ब है 19 मार्च 2003 को, ऑप्शन स है 1 अप्रैल 2004 को और ऑप्शन द है 17 अगस्त 2005 को। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन स, तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन ब 19 मार्च 2003 को। ठीक है, याद याद रखिएगा 19 मार्च 2003 को अमेरिका ने इराक पर ऑपरेशन इराकी फ्रीडम कूट नाम से हमला किया था। आठवां प्रश्न है, पहली बार परमाणु बम कहाँ फेंका गया था? ऑप्शन एक नागासाकी, ऑप्शन ब हिरोशिमा, ऑप्शन स टोक्यो एंड ऑप्शन द हांगकांग। तो जैसा कि आप सब जानते हैं अमेरिका ने सबसे पहले जापान के हिरोशिमा नामक शहर पर जो है 6 अगस्त 1942 को परमाणु बम गिराया था। उसके बाद फिर 9 अगस्त को नागासाकी पर गिराया था। लेकिन यहाँ पर पहले सबसे पहले पूछा है और दोनों ही ऑप्शन है, तो याद रखिएगा पहले हिरोशिमा पर गिराया था और उसके बाद में फिर जो है 9 तारीख को, 6 तारीख को हिरोशिमा पर और 9 अगस्त 1942 को नागासाकी पर। नेक्स्ट प्रश्न है अपना, अब ये तो हो गए ऑब्जेक्टिव यहाँ पर पूरे हो गए और अब हम करेंगे लघु अति लघुत्तरात्मक प्रश्न। तो नौवां प्रश्न है, तीन प्रमुख राजनेता कौन थे जिन्होंने गुट निरपेक्ष आंदोलन को प्रारंभ किया? तो आपको पता है शीत युद्ध के काल में एक तीसरा जो है वो विश्व स्तर पर संगठन था, ये था गुट निरपेक्ष आंदोलन का। तो ये गुट निरपेक्ष आंदोलन प्रारंभ करने वाले नेता कौन कौन थे? उत्तर लिखना है आपको, गुट निरपेक्ष आंदोलन को प्रारंभ करने वाले तीन प्रमुख नेता थे जवाहरलाल नेहरू भारत के, जोसेफ ब्रोज टीटो युगोस्लाविया के और गमाल अब्दुल नासिर मिस्र के। दसवां प्रश्न है, 1960 के दशक में दोनों महाशक्तियों ने कौन-कौन से प्रमुख समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? तो उत्तर लिखना है आपको दसवें का कि 1960 के दशक में दोनों ही महाशक्तियों ने, दोनों ही महाशक्तियां, एक तरफ थी संयुक्त राज्य अमेरिका और दूसरी थी सोवियत संघ। तो ये दोनों जो महाशक्तियां थी इन्होंने 1960 के दशक में जो तीन प्रकार के समझौतों पर हस्ताक्षर किए थे उसमें से एक था परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि, याद रखिएगा परीक्षा में इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दूसरा था परमाणु अप्रसार संधि और तीसरा था परमाणु प्रक्षेपास्त्र परिसीमन संधि। इन पर हस्ताक्षर इन्होंने किए थे। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा, वीडियो को लाइक भी करिए, अपने मित्रों के साथ भी शेयर करिए और इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट पेपर्स मैं आपके लिए Half yearly और परीक्षा 2022 की वार्षिक परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण Model Papers आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। हिंदी के भी, अनिवार्य हिंदी के, अनिवार्य इंग्लिश के, हिंदी साहित्य के, हिस्ट्री के, political science के। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और इन सबकी PDF भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ग्यारहवां प्रश्न है, इंडोनेशिया के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? और उत्तर है इसका इंडोनेशिया के प्रथम राष्ट्रपति थे सुकर्णो और आपको याद होगा ये सुकर्णो भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन का हिस्सा थे। बारहवां प्रश्न है, विश्व राजनीति में अमेरिकी वर्चस्व से क्या अभिप्राय है? उत्तर है, विश्व राजनीति में अमेरिकी वर्चस्व से अभिप्राय है राजनीति, आर्थिक, सैनिक और सांस्कृतिक मामलों में अमेरिकी प्रभाव अथवा दबदबा स्थापित होना। ठीक है, विश्व राजनीति में अमेरिकी वर्चस्व, वर्चस्व का मतलब होता है विभिन्न क्षेत्रों में अपना ही दबदबा होना। नेक्स्ट तेरहवां प्रश्न है, शॉक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ बताइए। याद रखिएगा सारे के सारे प्रश्न आपके Half yearly exam के लिए इंपॉर्टेंट है और इसी प्रकार से आपको उत्तर भी लिखना है। उत्तर है, शॉक थेरेपी का शाब्दिक अर्थ है आघात उपचार करना। नेक्स्ट चौदहवां प्रश्न, प्रथम गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन में कितने देश सम्मिलित हुए थे? उत्तर है, प्रथम गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन में 25 देश सम्मिलित हुए थे। पंद्रहवां प्रश्न है, वर्चस्व क्या, वर्चस्व का क्या अर्थ है? तो लिखना है कि अंतरराष्ट्रीय राजनीति में वर्चस्व का अर्थ है शक्ति का केवल एक ही केंद्र होना। ठीक है, पूरे विश्व में एक ही देश शक्तिशाली होता है, हर क्षेत्र में उसका दबदबा रहता है, तो ये अंतरराष्ट्रीय राजनीति में वर्चस्व कहलाता है। अब हम करेंगे लघुत्तरात्मक प्रश्न। ये इसी प्रकार का, इसी बैच का आपका पेपर आएगा। सबसे पहले आपके आएंगे बहुविकल्पात्मक प्रश्न, चालीस नम-, चालीस प्रतिशत प्रश्न आपके बहुविकल्पात्मक पूछे जाएंगे। उसके बाद आपके तीस प्रतिशत प्रश्न जो है वो लघुत्तरात्मक रहेंगे और तीस प्रतिशत निबंधात्मक रहेंगे। तो आइए करते हैं सोलहवां प्रश्न है, गुट निरपेक्ष आंदोलन का महत्व बताइए।
तो आपको उत्तर लिखना है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन ने शीत युद्ध के काल में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। बिल्कुल सही है, शीत युद्ध जब चल रहा था, एक तरफ अमेरिका, दूसरी तरफ सोवियत संघ, दोनों ही महाशक्तियों के बीच में एक प्रकार से युद्ध जैसी स्थिति बनी हुई थी। हालांकि प्रत्यक्ष युद्ध तो नहीं हुआ था। तो इस दौरान एक तीसरा गुट उभर करके सामने आया था, उसका नाम था गुट निरपेक्ष आंदोलन। और गुट निरपेक्ष आंदोलन ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी इस काल में। तो यहाँ पर उसकी कुछ महत्व देखेंगे। पहला तो यह है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन ने सदस्य देशों को शीत युद्ध से दूर रखा है। दूसरा यह था कि गुट निरपेक्ष आंदोलन ने सदस्य देशों में आर्थिक और सामाजिक सहयोग को बढ़ावा दिया है। तीसरा है गुट निरपेक्ष आंदोलन ने विकासशील देशों के सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि की है। और चौथा लिखना है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन ने उपनिवेशवाद की समाप्ति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो ये चार चीजें आपको देखनी है। पहला तो ये था कि इसके जो सदस्य देश थे उनको शीत युद्ध से दूर रखा था। शीत युद्ध में दोनों ही महाशक्तियों जो है, दोनों ही महाशक्तियां विश्व के विभिन्न देशों को अपने अंदर मिलाना चाहती थी, तो इन्होंने जो है इन देशों से दूर रखा। दूसरा ये था कि ये जो सदस्य देश थे गुट निरपेक्ष के, उनमें आर्थिक और सामाजिक सहयोग को बढ़ावा दिया और फिर विकासशील जो देश थे उनके सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि की थी और साथ ही साथ इन्होंने उपनिवेशवाद की समाप्ति में समाप्ति में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट सत्रहवां प्रश्न है, नई विश्व व्यवस्था से आ, क्या आशय है? तो उत्तर लिखना आपको कि समकालीन विश्व में एक नई विश्व व्यवस्था से यह अभी आशय है कि वर्तमान में सोवियत संघ के विघटन के पश्चात, आपको पता उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तो उसके पश्चात विश्व के द्विध्रुवीय व्यवस्था समाप्त हो गई थी। जो दो ध्रुव थे, एक तरफ अमेरिका, दूसरी तरफ सोवियत संघ, ये व्यवस्था अब टूट चुकी थी क्योंकि यहाँ पर सोवियत संघ का विघटन हो गया था, उसकी शक्ति समाप्त हो गई थी। उसके स्थान पर एक ध्रुवीय व्यवस्था स्थापित हो गई थी और इस एक ध्रुवीय व्यवस्था में संयुक्त राज्य अमेरिका विश्व में एकमात्र महाशक्ति बनकर के उभरा था। तो इसे कहते हैं नई विश्व व्यवस्था। तो ये थे आज के इतने प्रश्न और हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आपको बाकी वाले इसके जो प्रश्न है वो मिलेंगे। इसी प्रकार के बाकी सब्जेक्ट्स के हिस्ट्री, political science, हिंदी अनिवार्य, हिंदी साहित्य, इंग्लिश के Model Paper भी अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मित्रों के साथ इसे शेयर भी करिए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। Thank you.